और आपने भी देखा होगा, किस बजेट में देश को आधुनिक ताजी तरफ ले जाने की दिशा में हैं, कई महतुप्र कदम है, साथियों, जब हम आज के बजेट की चर्चा करेंगे, तो सापेश भी होती हैं, कुछ तो पुरानी बातों की तुन्ला करेंगे, तब पता चल पाहें, बिते साथ वर्षों में, जो निर्णय लिये गए, जो नीतिया बनी, पहले की जिन नीतियों में गल्तियों को सुधारा गया, उस वज़े से, आज भारत की अर्थ वबस्ता का निरंतर विस्तार हो रहा है, साथ आठ साल पहले भारत की जिडिपी एक लाग दस हजार करोड रुपी की थी, आज भारत की अर्थ वबस्ता दो लाग तीस हजार करोड के आसपास की है, वर्ष दो हजार तेरा चौदा में भारत का एक्सपोर्ट दो लाग पच्चास्ती हजार करोड रुपी होता था, आज भारत का एक्सपोर्ट चार लाग सत्तर हजार करोड रुपी के आसपास पहुँचा है, साथ साथ पहले करीब दो सो पच्चतर बिलियन डॉलर का विदेशी मुद्रा रिजर्व हमारे देश के पास था, आज देश का विदेशी मुद्रा रिजर्व शेह सो तीस बिलियन डॉलर को पार कर गया है, वर्फ दो हजार तेरा में देश में चट्थीस बिलियन डॉलर का विदेशी निवेश एफडिया ही था, पिछले साथ ये असी बिलियन डॉलर को पार कर चुका है, कोरोना के इस काल में भी भारत ने अपनी अर्थववस्ता की मजबूती से दुनिया का एक विशेश रुप से ध्यान आकर सित किया है, आज भारत दुनिया के उन देशों में जहांके एकॉनमिक इंडिकेटर्स में बहुत तेजी से सुधार आ रहा है और फंडामेंटल्स मजबूत है, इस साल का बजएट इसे और गती देने वाड़ा है, साथियों जब गरीब को मुल्भूत्स विधाएं मिलती हैं, तो वो अपनी उर्जा, अपने विकास देश के विकास में लगाते हैं, इस बजएट का भी फोकस, गरीब, मिल्डल क्लास और युवाओं को बुनियादी सुविधाय देने और आएके स्थाई समाधानों से जोडने पड़ हैं, हमारी सरकार मुल्भूत सुविधाओं के सेक्चुरेशन पर काम कर रही हैं, और यह बात मैंने लाल किलेपर से भी कही थी, पानी की दिक्कर, पानी की कमी, गरीब के जीवन की, महिलाओं के जीवन की, सबसे बड़ी चुनोतियों में से हेक हैं, और आजादी के 75 साल के बाद भी हैं, किसान को भी, छोटे किसान को खास कर, पानी के बिना बहुत दिक्कते हैं, हमारी सरकार के प्रयासों से आज, देश में करीब करीब नव करोड ग्रामिर घरों में, नल से जल कहुचने लगा है, और इसमें से करीब करीब पाट करोड से जादा, पानी के कनेक्शन, जल जीवन मिशन के तहत, पिछले दो बश्में दिये गए हैं, अब बचाएं,